हे दोस्तों, आने वाले समय में मैं dgs dinakern की स्वर्ग की गवाही को लेकर आने वाला हूँ, जिसमें dgs dinakern ने बताया है कि पतरस कैसा दिखता है, पौलुस कैसा दिखता है, दाऊद कैसा दिखता है, यहोवा पिता कैसा दिखता है, स्वर्गदूत कैसे दिखते हैं, वो सब कुछ उन्होंने बताया है। मैं उन्हें एक एक कर कर लेकर आने वाला हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप उन्हें मिस न करें, क्योंकि मैं पहले भी गवाही बहुत बना चुका हूँ और आपने उन्हें मिस किया। तो इसलिए मैं चाहता हूं कि आप सब्सक्राइब बटन की बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो जो भी इस वीडियो को सुनने जा रहा है तो सब्सक्राइब बटन की बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि हर एक वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो आओ चलते हैं और सुनते हैं गवाही को। मैं 1 जुलाई 1935 में दूर दराज गांव में दक्षिण भारत में पैदा हुआ। मेरे माँ बाप ज़्यादा आत्मिक लोग नहीं थे, पर वे परमेश्वर के बारे में सब जानते थे। और जब मैं अपनी माँ के गर्भ में था, एक दिन वो गई और अकेले church की वेदी पर घुटने टेक लिए। वहाँ कोई नहीं था। उन्होंने परमेश्वर से कहा, मैं बहुत जवान हूँ और अपनी कैद से हमेशा के लिए डरती हूँ। अगर तू मेरी प्रार्थना को सुने और मुझे लड़का दे, मैं उसका नाम सैमुअल रखूँगी और वापस तुझे दूँगी तेरे भविष्यवक्ता के रूप में। आप उसे अपने भविष्यवक्ता के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरी माँ ने मुझे बताया कि उसके बाद उनके मन में बहुत शांति थी। फिर भी जब मैं 20 साल की उम्र का था, कॉलेज जाने के बाद मैं परमेश्वर से दूर हो गया। अनुशासन जिसमें मेरी माँ ने मुझे रखा था और मैं अपनी पढ़ाई में असफल था। हालांकि मैं हाई स्कूल में बहुत अच्छा विद्यार्थी था, मेरी गलत संगति के कारण और जो आज़ादी मुझे मिली वह अचानक परमेश्वर और मेरी पढ़ाई से दूर हो गई। तो मैं बहुत बुरी तरह असफल हुआ। मैंने दो बार प्रयास किया और दोनों बार असफल हो गया, फेल हो गया, क्योंकि मेरे पास आंसर पेपर में लिखने के लिए कुछ भी नहीं था। अच्छा, और मैंने मैंने कहा मैं नौकरी के लिए जाऊंगा और मैं नौकरी ना ले सका और मुझे बहुत बुरा लगा। मैं ही केवल बेटा था। मेरे पिता टीचर थे और जब मैं उन्हें रोजी रोटी कमाने के लिए सुबह छः बजे से रात ग्यारह बजे तक इतनी मेहनत करते देखता, हाँ, मुझे सचमुच बहुत बुरा लगा। उस समय मेरी माँ भी बीमार हो गई और कोई इलाज नहीं मिला। इसलिए एक दिन मैंने जाने और अपना जीवन ख़त्म करने का निर्णय लिया। मैं उस एक्सप्रेस ट्रेन के आगे कूदना चाहता था जो मेरे घर के पास से गुजरती थी या कहूँ गुजरेगी। रास्ते में परमेश्वर यह तय किया परमेश्वर ने यह तय किया कि मैं अपने बहुत अनमोल मास्टर से मिलूं जो मेरी माँ की बहन के पति थे। मैं उनके प्यार और स्नेह से बहुत आकर्षित हुआ करता था और मैं बहुत प्यार करता था उन्हें। और हर बार जब वो मुझसे मिलते थे, वो अंत में अपनी बात मसीह पर बंद करते थे। उस दिन उन्होंने मुझे एक घंटा मसीह के क्रूस पर चढ़ाए जाने के बारे में बताया। ओ, उसने मेरा दिल पिघला दिया। मैंने उनसे पूछा, मास्टर जी, आपको लगता है कि मसीह मेरी मदद करेगा? उन्होंने कहा, हाँ। तो उन्होंने कहा, कमरे में जाओ और घुटने टेको और परमेश्वर से पूछो वह तुम्हारे बारे में क्या सोचता है, ताकि वो तुमको अपना दिल दिखा सके। तो मैं गया और मैंने घुटने टेके और कहा, परमेश्वर कृपया मुझे अपना दिल दिखाएँ। और पवित्र आत्मा आया और मैं पूरे चार घंटे पवित्र आत्मा के विश्वास में था। मुझे कभी महसूस नहीं हुआ कि समय कैसे बीत गया। मेरे मास्टर ने जो वचन दिए वो मेरे दिमाग के सामने आए। यीशु मसीह का लहू हमारे सब पापों को साफ करता है। पहला यूहन्ना एक के सात में। मैंने परमेश्वर को पुकारा, कृपया पिता मुझे माफ़ कर दीजिए। हमारे परमेश्वर यीशु के लहू से मुझे साफ कर दीजिए, धो दीजिए, मुझे एक और मौका दीजिए। एक महाशुद्धिकरण और पवित्रता की भावना मेरे दिल में आई। मैंने अपने अंदर बहुत पवित्रता महसूस की, जैसे मैंने अपने जीवन में कभी कुछ गलत नहीं किया, और महान शांति आई और पूरी ज़िंदगी बदल गई। और फिर मैंने पाठ पढ़ना शुरू किया और मैं परीक्षा की तैयारी कर रहा था और हर रात परमेश्वर आते थे। मैं आसानी से महसूस कर सकता था कि वो मेरी बगल में बैठे हैं और मुझे ग्यारह बजे तक पढ़ाते थे।
वो मुझे पढ़ाते थे। हर दिन पचास पेज अलग अलग विषयों के, जैसे आज वो कहते हैं आज हम डायनेमिक्स पढ़ेंगे, ठीक है, और दूसरे दिन वो कहते आओ हम आज मैं तुम्हारे लिए बीजगणित यानी अलजेब्रा लाया हूँ। ये अद्भुत था और इस तरह मैंने पढ़ाई की और मैंने परीक्षा लिखी और पास हो गया। मैं उस समय रोमांचित था। मैं आपको एक दिलचस्प बात बताना चाहता हूँ कि मेरा एक अच्छा दोस्त था जिसका नाम जॉर्ज जॉन था। वो मुझे हर दिन प्रोत्साहित करता था परमेश्वर की तरफ देखने, प्रार्थना करने, विश्वास करने इत्यादि में। और अगले दिन परिणाम जारी होने थे, रिज़ल्ट दिखाई देना था और पिछली रात मैं बहुत घबरा गया था और मैंने घुटने टेके और ईमानदारी से प्रार्थना की कि परमेश्वर पास होने में मदद करे और मुझे आवाज़ सुनाई दी। आवाज़ ने कहा कि तुम किस क्लास में पास होना चाहते हो? तब मैंने कहा, परमेश्वर मैं प्रथम श्रेणी पाने के योग्य तो नहीं हूँ, यानी फर्स्ट आने के योग्य तो नहीं हूँ, क्योंकि मैं इन सभी सालों में पढ़ाई पर ध्यान नहीं दे पा रहा था। मैं पहली श्रेणी पास के लिए कह नहीं सकता था। मैं तीसरी स्थान पर भी नहीं आना चाहता क्योंकि मुझे नौकरी नहीं मिलेगी। मुझे दूसरा स्थान दीजिए तो मैं खुश हो जाऊंगा। उसने कहा, ठीक है, स्वीकार है। ये अद्भुत था। एक महान शांति आई और मैं सो गया। मैं हर दिन अखबार खरीदने जाया करता था, पर मैं यह सब पूरी तरह भूल गया। और जॉर्ज सुबह आया, फिर क्या तुमने अखबार देखा? मैंने कहा, नहीं। तुम्हें दूसरा स्थान मिला है और पास हो गए हो। मैं बहुत रोमांचित था। जब नंबर आए तो मैंने पाया कि मैं पास हो गया हूँ और दूसरे स्थान पर आया हूँ, तो मैं पास हो गया। मुझे एक प्रतियोगी परीक्षा यानी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम लिखने के बाद भारत के सबसे बड़े बैंक भारतीय स्टेट बैंक में नौकरी मिल गई। बाद में लोगों ने मुझे मेरी उपलब्धियों के बारे में बताया। उन्होंने कहा, तुमने बहुत अच्छा किया, तुम्हें मेरिट मिली है। तो मैंने प्रार्थना की, प्रार्थना की और इस परीक्षा को लिखा था। धन्यवाद परमेश्वर का कि मुझे मिल गई। और मैंने बहुत कोशिश की कि अब मुझे जीवन में ऊपर आना ही होगा। मैंने डिपार्टमेंट के एग्ज़ाम के लिए पढ़ाई शुरू की, एक के बाद एक, एक के बाद एक मैं पास हो गया। मुझे परीक्षा पास करने के लिए कुछ खास भत्ते और बोनस और वेतन मिला, जिससे पास करना बहुत मुश्किल था कुछ खास विषयों को।
और मैं बैंक में प्रमोट हो रहा था और दूसरी तरफ मैंने बाइबल को पढ़ना शुरू किया। एक दिन उसकी महान दया में परमेश्वर ने मुझे बाइबल में प्रेरितों दस का अड़तीस दिखाया। परमेश्वर ने यीशु का पवित्र आत्मा और सामर्थ्य से अभिषेक किया। परमेश्वर उसके साथ था। वह भलाई करता रहा और छुटकारा करता रहा उन सभी का जो शैतान के द्वारा सताए गए थे। मैंने कहा, मेरे परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह परमेश्वर के पुत्र के अलावा और कोई नहीं है और वो परमेश्वर की महिमा की छवि है। वह व्यक्ति रखवाला है, लेकिन फिर भी उसे लोगों तक सुसमाचार पहुंचाने के लिए पवित्र आत्मा और सामर्थ के अभिषेक को प्राप्त करना था। और मैंने कहा, परमेश्वर मुझे पवित्र आत्मा दो। और मैंने प्रार्थना और प्रार्थना और प्रार्थना करनी शुरू कर दी। और हाँ, बहुत बहुत परमेश्वर के दासों ने मुझ पर अपने हाथ रखे और सुसमाचार और सचमुच मेरे लिए प्रार्थना की और अधिकार। और आखिरकार एक पास्टर था जिसे पास्टर जे एस लेमिक्स कहते हैं और उसकी पत्नी दक्षिण भारत के शहर कोयम्बटूर में थे। वह परमेश्वर का एक महान दास था और ये प्यारी बहन परमेश्वर के साथ चल रही थी, परमेश्वर से बात कर रही थी। दोनों ने विशेष रुचि ली और कहा, भाई निराश मत हो, हम आएंगे और आपके साथ कुछ दिन रहेंगे और प्रार्थना करेंगे। और उन्होंने प्रार्थना की। एक दिन 10 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को, 11 फरवरी 1955 को मैंने परमेश्वर को अपना दिल दिया था। और सात साल बाद 10 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को जब मैं बैंक से बहुत थका वापस आया, मैंने अपने माँ बाप और उन दो लोगों के साथ प्रार्थना की। उस रात मेरे पिता प्रार्थना कर रहे थे और अचानक सारा कमरा परमेश्वर की उपस्थिति से भर गया। मैंने कुछ मीठा या कहूँ सुंदर महसूस किया, जैसे कुछ तरोताज़ा ठंडा पानी मेरी आत्मा में आ रहा हो और मुझे भर रहा हो और मेरे शरीर को तरोताज़ा कर रहा हो। प्रार्थना से ठीक पहले जबकि मेरे पिता प्रार्थना कर रहे थे, मैंने पास्टर जॉयस लेमिया को फुसफुसाकर कहा, मैं बहुत थका हूँ और थका महसूस कर रहा हूँ। मैं प्रार्थना करने में सक्षम नहीं हूँ। इस तरह अपना हाथ रखा, बायां हाथ, और कहा, परमेश्वर इसे बल दे। बस। उस दिन मैंने बैंक में बहुत मेहनत की। उस दिन निरीक्षकों ने रिकॉर्ड का निरीक्षण किया। वे मुझे पूरे दिन ललचा रहे थे।
जब उन्होंने मुझे छुआ, परमेश्वर ने उस पल को इस शक्तिशाली पवित्र आत्मा को भेजने के लिए चुना और उन्होंने गुलाब की तरह तरोताज़ा महसूस किया और मैं इस अनुभव के साथ रोमांचित था। मैंने कहा, परमेश्वर, यह ताजगी कहाँ से आ रही है? कहाँ से ताजगी आ रही है? और परमेश्वर ने मेरी आत्मिक आंखें खोली। मैंने सारे कमरे को छत से आ रही स्वर्गीय रोशनी से भरे देखा। जब मैंने उस रोशनी में देखा, मैंने एक अद्भुत व्यक्ति देखा, राजसी व्यक्ति देखा। वह खड़े मुझे देखते हुए मैं मंत्रमुग्ध हो गया। उसने कहा, मैं यीशु हूँ, क्योंकि तुमने मुझे लगन से ढूंढा, मैं व्यक्तिगत रूप से तुम्हें आशीष देने आया हूँ। और फिर समय के अनुसार और स्थान के अनुसार और मेरी प्रार्थना की सामग्री के अनुसार, उदाहरण के लिए उस दिन तुम साइकिल पर अपनी माँ के लिए सब्जियाँ लेने जा रहे थे। उस रास्ते पर दस बजकर तीस मिनट पर तुम ऐसे प्रार्थना कर रहे थे और सात साल की प्रार्थना उसने पूरी बात दोहराई। वो कहता रहा और कहता रहा। उसने कहा, कल रात बारह बजे तुमने कहा, परमेश्वर, मैंने तेरी पवित्र आत्मा के लिए बहुत प्रार्थना की, या तो तू मुझे अपनी पवित्र आत्मा से भर या मुझे ले जा। मैं इस कमी और सही मसीह जीवन से थक गया हूँ। हाँ, मैंने ऐसे ही प्रार्थना की थी और पास्टर लेमियस और उसकी पत्नी इस बात का सबूत है। तो परमेश्वर ने कहा, मैंने यह सुना, मैं नीचे आया हूँ तुम्हें आशीष देने। फिर उसने कहा, अब भविष्य में देखो। मैंने देखा कैसे वो मुझे पूरे संसार में लेकर जाएगा और मैं कैसे हर बार भीड़ को संबोधित करूँगा। हज़ारों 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 लोग आएंगे। उस समय मैं केवल बैंक में ऑफिसर था। उस समय मैं केवल कई सभाओं में साक्षी देता था। विशेष रूप से मेरा सबसे बड़ा आकर्षण सड़क पर प्रचार करना था। मैं वहाँ खड़ा होता था जहाँ चार रास्ते मिलते हैं, यानी चौराहा कहते हैं। मैं कोने पर खड़ा हो जाता था। पूरे दिन मैं प्रार्थना में रहता था। मैं खड़ा रहता था। मेरे मास्टर आते थे और हम गाना गाते थे या दो गाने। तब फिर मेरे मास्टर या कहूँ अंकल बाइबल के कुछ वचनों को बोलते थे मेगाफोन में, यानी माइक में। फिर मैं प्रचार करता और पंद्रह या बीस मिनट बोलता और उस जगह सारी भीड़ आ जाती।
और सारा ट्रैफिक आ जाता और रक्षक बन जाते। लोग 20 मिनट सुनने के लिए बहुत मंत्रमुग्ध हो जाते और सारी बसें रुक जाती, सभी कारें रुक जाती, लोग अंदर आते, साइकिल रुक जाती, ऑटो रिक्शा रुक जाती और बड़ी भीड़ मेरे चारों ओर होती। सामर्थ, वो महान सामर्थ परमेश्वर के वचनों की और उपस्थिति उसकी आत्मा की, और वो उन उपस्थिति उनकी आत्मा को पकड़ लेती। पुलिस वाला आदमी मेरे पास आता, कहता, सर कृपया किसी बेहतर जगह पर जाएं, और मैं जाता, ठीक है, मैं ऐसे सेवकाई करता था। तो मैं उसी दर्शन शुरू करता हूँ। परमेश्वर यीशु आखिरकार मेरे पास आया और कहा, बेटे, इस दुनिया ने मेरे प्यार और दया के बारे में सुना है, लेकिन उन्होंने इसे किसी व्यक्ति के जीवन में नहीं देखा। आज मैं तुझे पवित्र आत्मा के प्यार और दया से भर रहा हूँ। हर बार जब तू इस प्यार के साथ प्रेरित हो और दया के साथ, जो कुछ तू मेरे लोगों के लिए मांगेगा दिया जाएगा। ओ, मैं रोमांचित था। फिर वो मेरे पास आया और कुछ जैसे मेरे दिल में दरवाज़ा खुला और वो अंदर आया। मैं उसे आत्मिक क्षेत्र में उसे बसते देख सकता था। जब ये ख़त्म हुआ, हमें नौ तीस बजे प्रार्थना करनी शुरू की थी और सुबह के एक बजकर पंद्रह मिनट हुए थे। जब मैं ये दर्शन देख रहा था, बाकी लोग पवित्र आत्मा की शक्ति से प्रभावित होकर वहीं बैठे थे। वे जानते थे कि मैं परमेश्वर के साथ बात कर रहा हूँ। परमेश्वर मुझसे बात कर रहा था, पर वे उस जगह से हिल नहीं सके। मेरे पिता ने मुझे कहा, तुम्हें क्या हुआ? और मैं बोल ना सका। एक बजकर पंद्रह मिनट के बाद मैं सामान्य बेटा बन गया। फिर मैंने उनसे यानी अपने पिता से एक कॉपी मांगी जिसमें मैंने लिखा, मैंने यीशु को देखा, मैं अब भी उसकी उपस्थिति महसूस करता हूँ। तो मैं बेड पर चला गया, यानी सोने चला गया। उस दिन से दो अद्भुत बदलाव मेरी ज़िंदगी में आए। पहला, जब भी मैं प्रार्थना करता और जहाँ भी मैं प्रार्थना करता, तुरंत परमेश्वर की उपस्थिति आ जाती और मैं उसे आमने सामने देखता और मैं उसे प्रार्थना करता और उससे बात करता। तो कभी कभी मेरी प्रार्थना का समय छः घंटे आठ घंटे तक बढ़ जाता। ऐसे ही।
बिना सुबह का खाना खाए और बिना दोपहर का खाना खाए एक बार आप घुटने टेकते हो। ऐसा इसलिए है क्योंकि जब आप उसे देखते हो आप खो जाते हो, आप खो जाते हो। और दूसरी चीज़, महान दया और प्यार आपके दिल में आता है। ये सहानुभूति नहीं है, ये इंसानी सहानुभूति नहीं है। करुणा और सहानुभूति अलग होती है। अगर आप पवित्र शास्त्र पढ़ें, बाइबल कहती है मत्ती नौ के छत्तीस में यीशु दया के साथ चला जब उसने लोगों को देखा। मत्ती चौदह के चौदह में जब उसने भीड़ को देखा तो उन पर तरस खाया, हर एक को चंगा किया जो चंगा होना चाहते थे। मत्ती पंद्रह के बत्तीस में जब यीशु ने देखा कि लोग तीन दिन से मेरे साथ हैं, मेरे पैरों के पास हैं, उसने तरस खाया। उसने कहा, मैं उन्हें भूखा विदा नहीं कर सकता। मत्ती बीस के चौंतीस में जब अंधे आदमी ने पुकारा, उसने तरस खाया। मरकुस एक के चालीस से बयालीस में और कोढ़ी आया और चिल्लाया और उसने तरस खाया, उसने उसे छुआ और उसे चंगा किया। मरकुस छः के चौंतीस में उसने भीड़ को देखा और तरस खाया, उसने बोला और बोलना शुरू किया और शुरू किया। लूका सात के तेरह से चौदह में जब औरत को, औरत जो विधवा थी, अपना एकमात्र बेटा खोया, उसने तरस खाया। उसने कहा, औरत रो मत। यह सहानुभूति नहीं है। सहानुभूति रुक जाती है। तरस या सहानुभूति पीड़ा से मनुष्य, पीड़ा में मनुष्य के लिए कुछ करने की प्रबल इच्छा है तो यह आता है और आपके दिल में जलता है। इसलिए दूसरा कुरिन्थियों पाँच के चौदह में महान पौलुस कहता है, यीशु मसीह का प्रेम मुझे विवश करता है। ये तरस है। अगर आप प्रेरितों बीस का आठ से बारह पढ़े, जब जवान आदमी यूतुखुस तीसरे मंजिल से गिरा, हर किसी ने सहानुभूति दी। वो नीचे गया और उस पर लेट गया। तरस में उसने अपना रोना तब तक नहीं रोका जब तक उसने यह नहीं कहा कि उसका प्राण वापिस आ गया है, वो जिंदा है। ये तरस है। मैं क्या कहूँ, गुणवत्ता वह नहीं जो उसके पास थी, कारण कि मैं ये क्यों कहता हूँ, जब यीशु मसीह इस दुनिया में था, अगर आप मत्ती बारह का पंद्रह पढ़े और मरकुस छः का छप्पन और मत्ती चौदह का छत्तीस पढ़े, जो कोई उसे छूता था वह चंगा हो जाता था। जिस किसी पर उसने हाथ रखा वह चंगा हो गया। जैसे कोई दोष यानी कभी नहीं था। पर मेरी सेवकाई में मैं ये नहीं कह सकता। मैं धन्यवाद करता हूँ परमेश्वर का। मैं क्या कहूँ, लाखों लोग पूरी दुनिया से ठीक हो चुके हैं, लाखों जिन्होंने चमत्कार ग्रहण किया। नौकरी पाने का चमत्कार, बच्चे पाने का चमत्कार, शादी होने का, बिजनेस का, कर्ज से बाहर आने का, इसी तरह महान चमत्कार। मैं हर चमत्कार के लिए परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ। हर सभी चमत्कारों से आश्रित नहीं है, हर सभी पर सभी चमत्कारों से आश्रित नहीं है, सभी चंगे नहीं हुए। यह है कि मेरी सेवकाई में कमी है, इसलिए मैं कहता हूँ। तो जो तरस हमारे परमेश्वर के पास है और जो तरस परमेश्वर ने मुझे दिया, शायद मात्रा और गुणवत्ता में समान नहीं है। उसने मुझे कुछ तरस दिया पर पूरा नहीं जो उसके पास है, क्योंकि यूहन्ना तीन का सत्ताईस कहता है, जब तक वह स्वर्ग से किसी को नहीं दिया जाए तब तक वह कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकता। तो इसके साथ परमेश्वर ने मेरी पूरी ज़िंदगी बदली। रहस्यमय ढंग से मुझे रोटरी क्लब और लायन क्लब जैसे धर्मनिरपेक्ष क्लबों से निमंत्रण मिले और निमंत्रण मिलने लगे। और क्योंकि मैं बैंक में काम कर रहा था, क्योंकि वो लोग बैंक आते थे, वे यही कहते थे कि आपके और बाकी लोगों के बीच में एक महत्वपूर्ण अंतर है, आप में कुछ खास है सर। अपना लेन देन पूरा करने के बाद, यानी ट्रांजैक्शन करने के बाद, वे कहते थे, तो मैं उन्हें अपनी जीवन की कहानियाँ बताता था। वे मंत्रमुग्ध हो जाते थे और कहते, हम चाहते हैं कि आपकी कहानी पूरी दुनिया सुने। इसलिए वे भावनात्मक रूप से बुद्धिजीवियों और उच्च पद अधिकारियों और व्यापारियों की बैठकों की व्यवस्था करते, जिनसे आप सामान्य तरीके से संपर्क नहीं कर सकते। ओ वे वहाँ आकर घंटों बैठते। कई बार मैं एक घंटा बोलता, डेढ़ घंटा बोलता या दो घंटे बोलता। वे कहते, आप बोलते रहिए, रुकिए मत। इसलिए ऐसे मेरी सेवकाई शुरू हुई। सर्वशक्तिमान परमेश्वर को त्रि परमेश्वर कहते हैं। अगर आप परमेश्वर का सिर देखें, सर्वशक्तिमान परमेश्वर, परमेश्वर पुत्र, परमेश्वर पवित्र आत्मा। पवित्र आत्मा को शांति देने वाला कहा जाता है। अगर आप प्रकाशित वाक्य एक का दस पढ़ें और प्रकाशित वाक्य चार का दो, इससे पहले कि उसके पास प्रकाशन होता, प्रेरित यूहन्ना या दिव्य यूहन्ना जैसे कि उसे कहते हैं, कहता है, मैं आत्मा में था। जब पवित्र आत्मा आप पर आता है, पवित्र आत्मा आपको भरता है और आप सब प्राकृतिक क्षेत्र में नहीं है। यही जो पहला कुरिन्थियों दो के ग्यारह बताया गया है में बताया गया है और पहला कुरिन्थियों दो के चौदह में केवल परमेश्वर का आत्मा ही परमेश्वर के बारे में बातें समझा सकता है। तो सब वह तो जब वह आता है तो वो आपको समझाता है। आपकी आत्मा के अंदर यह पवित्र आत्मा द्वारा अपने विचार आप तक पहुंचाने का प्रश्न है। बाइबल बताती है नीति वचन तीन के तीन में और नीति वचन सात के तीन में, अपनी हृदय रूपी पट्टियों पर लिख ले। विचार परिवर्तन होते हैं, इसलिए यह विचार को प्रसारित करने का प्रश्न है। यह पवित्र आत्मा की आवाज़ है। सर्वशक्तिमान परमेश्वर अपने पुत्र यीशु मसीह के रूप में आपके सामने दिखाई देने का फैसला करता है। जब आप यीशु को देखते हो, प्रभु यीशु मसीह और कुछ नहीं बल्कि परमेश्वर का प्रेम है। परमेश्वर का प्रेम व्यक्तिगत रूप में तो पहला यूहन्ना चार का आठ कहता है, परमेश्वर प्यार है। जब वह आपसे बोलता है, वह ऐसे बोलता है जैसे एक माँ अपने बेटे से बोलती है या बेटी से बोलती है, महान प्यार। उसकी आवाज़ बहुत कोमल और प्यारी है, यानी परमेश्वर की। आप महसूस करते हो आपकी माँ बोल रही है। अच्छा उदाहरण देता हूँ, पोप जॉन तेईसवें से। जॉन तेईसवें को बहुत प्यारा जॉन तेईसवें को बहुत प्यार करने वाला व्यक्ति माना जाता है। यह वे थे जो कैथोलिक चर्चों के महान बेदारी लेकर आए थे, खासतौर पर पवित्र आत्मा। इसलिए उन्होंने बड़ा दस्तावेज तैयार किया जिसे वेटिकन डॉक्यूमेंट कहा जाता है। उन्होंने इसे प्रधानों के सामने पेश करना पड़ा ताकि वे इसे सामूहिक रूप से स्वीकार करें और इसे पारित कर सकें। तभी वो जानते थे वो कैथोलिक चर्च में पवित्र आत्मा ला सकते हैं। यह दिखाई देता है। यह मुझे एक अधिकारी और उसके निकट वाले आदमी द्वारा बताया गया था। दस्तावेज पेश होने से पहले के दिन वो बहुत बेचैन थे और नींद नहीं आ रही थी, बिल्कुल नहीं। सुबह के दो बजे थे, वो सो न सके। वो ऊपर नीचे चल रहे थे और प्रार्थना कर रहे थे और घूम रहे थे।
जो हुआ, फिर उन्होंने आवाज़ सुनी, छोटे जॉन, सो जाओ। ओ, इस भवन में मुझे छोटा जॉन कहकर कौन पुकार सकता है और कौन पुकार रहा है? ये पोप का भवन है। केवल मुझे मेरी माँ ऐसा पुकारती थी। वो हैरान हो रहे थे। आवाज़ दूसरी बार आई, छोटे जॉन, सो जाओ। तब उन्हें पता लगा कि ये प्रभु यीशु की आवाज़ है, बहुत कोमल और बहुत प्यारी। तो वो केवल बेड पर पड़े और बच्चे की तरह सो गए। यह फ़र्क है। उसी समय जब उसे अधिकार के साथ बोलना होगा, वह अधिकार के साथ बात करेगा। मैं हमेशा कहता हूँ, यह असली घटना जो हुई है, जब मैं एक दिन church की सभा में गया, सभा समाप्त हो गई। पास्टर बहुत उदास दिखा और उसने मुझसे कहा, भाई, क्या आप मेरे साले के लिए प्रार्थना कर सकते हैं? वो भारत सरकार में बहुत बड़ा अधिकारी है, पर वो सोच रहा है कि कोई आशा नहीं है। उसकी आंखें स्थिर हो गई हैं, उसके नाखून नीले पड़ गए हैं, नाखून का रंग नीला पड़ गया है और खून संचालन लगभग दिल में आ रहा है। खून का संचालन लगभग दिल में आ रहा है, चिकित्सा की मदद से परे है। उन्होंने कहा, हमने सबने उम्मीद खो दी थी, अगर आप आओ और उसके लिए प्रार्थना करो, हमें खुशी होगी। तो मैं गया प्रार्थना करने के लिए और घुटने टिकाए। मैंने उसकी ओर देखा। यह एक आशाहीन मामला था, मैं जानता हूँ, पर फिर भी मैंने उसकी पत्नी और दो बच्चों को देखा तो बहुत बड़ा तरस मेरे दिल में आया और मैंने कहा, परमेश्वर, इस औरत और इन दो बच्चों का क्या होगा? यह औरत इन दो बच्चों का क्या करेगी अगर ये व्यक्ति मर जाएगा? और बहुत बड़ा तरस में मेरे दिल में आया और मेरी आत्मा में भर गया और पवित्र आत्मा मेरी जीभ से प्रभु से बातें करने लगा और उस वक्त के लिए विनती करने लगा कि वो व्यक्ति बिस्तरे से खड़ा हो जाए। पवित्र आत्मा मेरी जुबान लेकर गैर भाषा में मसीह से प्रार्थना करने लगा। मैं उस समय विवेक में था। मेरा मेरी जुबान पर कोई काबू नहीं था। मेरी जुबान परमेश्वर से गैर भाषा में प्रार्थना कर रही थी जो मैं नहीं जानता था। तो मैं प्रार्थना में गया, यानी कर रहा था। अचानक मैंने यीशु प्रभु को प्रकट होते देखा। उन्होंने मुझसे पूछा कि तुम क्या करने की कोशिश कर रहे हो? मैंने कहा, परमेश्वर, कृपया इस व्यक्ति को जीवन दें। मैं उस महिला की पीड़ा और उन दो बच्चों की दृष्टि को सहन करने में असमर्थ हूँ। वो मुस्कुराए और गायब हो गए। तो मैं नहीं जानता था कि क्या करना है। तो पवित्र आत्मा ने मुझे मुझे तुरंत आत्मिक रूप से स्वर्ग में उठा लिया। अगर आप दूसरा कुरिन्थियों बारह का एक से चार पढ़ें, बाइबल कहती है पौलुस को तीसरे स्वर्ग में उठा लिया गया था। तब वह कहता है, यह आदमी जो मरा वह खुद ही है, पर वह इसमें तीसरे व्यक्ति की बात कर रहा है। वह कहता है, मैं नहीं जानता ये व्यक्ति देह में था या देह से बाहर, पर जब आप स्वर्ग में होते हो तो आप कैसे महसूस करते हो? आप जानते हैं कि आपके शरीर के साथ यहाँ क्या हो रहा है, आप जानते हैं कि स्वर्ग में क्या हो रहा है। तो मैं स्वर्ग में उठा लिया गया। मैंने परमेश्वर को देखा मेरे आगे चलते हुए और मैंने उनका पीछा किया। वो स्वर्ग की सड़कें सोने से बनी थी। आप कल्पना नहीं कर सकते कि किस प्रकार की सड़क वहाँ है। ये इंसान के समझ से बाहर है। और मैंने उन्हें सिंहासन पर बैठे देखा। फिर उन्हें कहा, उन्होंने कहा, वापस जाओ, वह जिएगा। पर ये वापस जाओ, वो जिएगा कोमल आवाज़ नहीं थी, यह बहुत शक्तिशाली थी। पूरा स्वर्ग गूंज रहा था, दोबारा गूंज रहा था, वापस जाओ। मैं क्या कहूँ, यह जज द्वारा दिए गए एक फैसले की तरह था। ये अधिकार और शक्ति से भरी थी। नहीं तो उनकी आवाज़ कोमल सुकून देने वाली होती है जो आपको उत्साहित करती है, फिर बताती है कि क्या होने जा रहा है अलग। लेकिन अब वही आवाज़ जो कहती है शांति बनी रहे, वो अधिकार उनकी आवाज़ में दिखता था। और मैं वापस आ गया और मैंने अपने आप को पूरा गीला सिर से लेकर पैर तक पाया। मेरे सारे कपड़े गीले हो गए थे। मैंने मुड़कर उस व्यक्ति की ओर देखा और अपने बिस्तरे पर बेजान उठकर बैठा और अपनी पत्नी से कहा, मैं भूखा हूँ। तो मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ? मसीह की आवाज़ कोमल हो सकती है, लेकिन जब जरूरत हो तो उसकी आवाज़ शक्तिशाली और शक्तिशाली हो जाएगी। फिर आता है सर्वशक्तिमान परमेश्वर। अगर आप पवित्र शास्त्र में भजन संहिता उनतीस पढ़ें, यह परमेश्वर की आवाज़ के बारे में थोड़ा बोलता है कि यह कितना शक्तिशाली है और यह हमेशा गर्जन वाली लहरों की तरह है। इसलिए बाद में मैं स्वर्ग आदि के बारे में कुछ बताऊंगा। पर एक दिन जब वह पहली बार था जब मुझे स्वर्ग ले जाया गया।
हे दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी वाले बटन को दबाना मत भूलना ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो।
मैं इस चैनल पर आपके लिए पोस्टर, प्रॉफिट, पास्टर उन सब की गवाहियाँ और उनके प्रचार लेकर आऊँगा कि परमेश्वर ने उनसे कौन से काम लिए, उन्होंने ऐसा क्या किया, परमेश्वर उनकी ज़िंदगियों में क्या किया। मैं इस चैनल पर आपके लिए लेकर आऊँगा, चाहे वो पास्टर किसी भी देश से क्यों ना हो। और आखिरी और ज़रूरी बात, इस चैनल को अपने मसीह भाई बहनों और अपने church के लोगों के साथ बांटना मत भूलना, ताकि वे सब मसीह में बढ़ते जाएं और विश्वास में बढ़ते जाएं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले हफ्ते। अलविदा।